Hello students, welcome to Magnet Brains Hindi. मेरा नाम है अवनीश त्रिपाठी। तो कक्षा 12 के पाठ 5 यात्रियों के नजरिए, ये इतिहास का इंपॉर्टेंट चैप्टर, और इस चैप्टर का एक और इंपॉर्टेंट टॉपिक लेकर मैं आपके सामने उपस्थित हूं, और वो टॉपिक है ibn battuta और रिहला। हमने इससे पहले अलबरूनी और किताबुल हिंद को देखा और इसके महत्वपूर्ण पॉइंट्स को नोट किया। आज हम ibn battuta का जो भारत यात्रा है और उन्होंने अपने जो वृत्तांत को रिहला में संकलित किया है, इसके बारे में जानकारी हासिल करेंगे और इसका एक छोटा सा संक्षेप विवरण देखेंगे। इससे पहले कि महत्वपूर्ण टॉपिक मैं शुरू करूं, एक सबसे खास जानकारी यह है कि Magnet Brains Hindi एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां पर कक्षा सात से बारह तक की सारी शिक्षा बिल्कुल निःशुल्क है हिंदी माध्यम में। आप MP board, UP board, Bihar board यानी किसी राज्य बोर्ड से पढ़ रहे हो या सीबीएसई बोर्ड से पढ़ाई कर रहे हो, आपकी सारी की सारी शिक्षा Magnet Brains Hindi पर बिल्कुल निःशुल्क प्रोवाइड की जाती है। तो इसी महत्वपूर्ण जानकारी के साथ स्टार्ट करते हैं ये इंपॉर्टेंट टॉपिक और समझते हैं ibn battuta और रिहला के बारे में। <clears throat> अब देखिए, ibn battuta का भी जो एक तरह से जो उनका जीवन परिचय है बड़ा रोचक और इंपॉर्टेंट है। जैसे हमने अलबरूनी को देखा कि वो पहले ख्वारिज्म में जन्म हुआ, फिर वहां से वो गजनी गया, वहां से भारत आया। ibn battuta का जो जन्म होता है वो अफ्रीका के मोरक्को में होता है। ये एक ऐसे परिवार में पैदा होते हैं जो एक इंपॉर्टेंट परिवार या महत्वपूर्ण परिवार है, जिसमें इस्लामिक लॉज और शरीयत के बारे में काफी जानकारी रहती है। फिर वहां से वो भारत के कुछ महत्वपूर्ण चीजों के बारे में सुनता है और भारत के प्रति रोचकता उसको जाहिर होती थी। खास करके वो जो दिल्ली सल्तनत का जो तुगलक वंश का एक शासक था मोहम्मद बिन तुगलक, उसके बारे में जानकारी इकट्ठा करता है और उसको लगता है कि वो कला और संस्कृति के संरक्षक होंगे। भारत आने से पहले वो कई और जगहों की यात्रा करता है। वो यमन से लेके ओमान, मध्य एशिया और जितने समुद्र के तटीय देश हैं उनकी यात्रा करते हुए भारत पहुंचता है। और इसकी यात्रा भी इतनी लंबी चौड़ी रहती है कि जो मार्को पोलो है, जो वेनिस से चल के चीन और भारत आया था, उससे इसकी तुलना की जाती है। इसकी यात्रा बड़ी रोचक रहती है। अगर ibn battuta की आप बात करें तो उसकी यात्रा की चर्चा भी हम करेंगे, लेकिन ये काफी लंबी चौड़ी यात्रा करके वापस अपने देश मोरक्को चला जाता है। और इस बीच में जो भी कुछ उसने भारत में देखा, जो भी कुछ अनुभव किया, उसको उसने संकलित किया रिहला में, और उसी रिहला पर आज हम थोड़ी बात करेंगे। <clears throat> तो मध्यकाल में भारत में आए अरब यात्रियों में ibn battuta का महत्वपूर्ण स्थान है। भारत में मौलाना बदरुद्दीन तथा अन्य पूर्वी देशों में शेख शमसुद्दीन कहलाने वाले इस इतिहासकार प्रसिद्ध यात्री का वास्तविक नाम अबू अब्दुल्ला मुहम्मद था, जिसे ibn battuta इसके कुल का नाम कहा जाता था। ibn battuta का जन्म तेरह सौ चार में मोरक्को के तेंजियर नामक नगर में शेख अब्दुल्ला बिन मोहम्मद बिन इब्राहिम के परिवार में हुआ और ये बहुत प्रमुख परिवार था। मोरक्को ध्यान रखिएगा अफ्रीका में ऊपर के देश है, और यहां से वो, यहां इनका जन्म होता है और तेरह सौ बत्तीस तैंतीस में वो भारत आता है। पारिवारिक पृष्ठभूमि का प्रभाव ibn battuta पर रहा। बाल्यकाल से ही इसकी अभिरुचि ज्ञान के प्राप्ति में थी। इसको भी आ, आ, भाषा का ज्ञान, खगोल का ज्ञान, भूगोल का ज्ञान, इसके साथ साथ आ, जो जो आप कह सकते हैं कि दार्शनिक पक्ष का ज्ञान है, उसमें बहुत रुचि थी।
इसने अल्पायु में ही साहित्यिक और धार्मिक शिक्षा प्राप्त कर ली और 1332-33 में भारत के लिए प्रस्थान करने से पूर्व वह मक्का की तीर्थ यात्रा, सीरिया, इराक, फारस, यमन, ओमान और पूर्वी अफ्रीका के कई देशों की यात्रा कर चुका था। इसकी यात्रा बड़ी रोचक रही है। अगर इसकी हम यात्रा की बात करें तो ये सबसे पहले जब इसकी यात्रा स्टार्ट होती है तो वो पहले जो तटीय प्रदेश है, है ना, यानी जो पहले समुद्र के तटीय प्रदेश हैं, पहले जो तटीय देश हैं, इनकी यात्रा करता है। फिर मक्का, सीरिया, ठीक है, इनकी यात्रा करते हुए इन सभी देशों को, यमन, ओमान, इनको निपटाते हुए ये व्यक्ति पहुंचता है मुल्तान, <clears throat> ठीक है, ठीक है, सिंध पहुंचता है कुल मिला जुलाकर। तो सिंध, मुल्तान, फिर उच्च होता हुआ ये व्यक्ति आता है कहां? दिल्ली। ध्यान से समझिएगा। अब दिल्ली में आकर वो व्यक्ति बन जाता है काजी। महमूद बिन तुगलक इसका बहुत अच्छा स्वागत करता है और उसे काजी या न्यायाधीश बना देता है। उसके बाद कुछ दिन जेल में रहता है, कुछ समस्या आ जाती है, फिर जेल से छूटता है और इसे मोहम्मद बिन तुगलक अपना राजदूत बना देता है और इसे कहता है आप चीन चले जाइए। लेकिन वो पहले जाता है कहां? मालदीव। मालदीव से फिर ये बेचारा पहुंचता है, थोड़ा श्रीलंका की तरफ सैर करता है और वहां से उधर से होते हुए वो निकलता है सुमात्रा, और यहां से एक दूसरी जहाज लेकर, सुमात्रा जो आपको पता है इंडोनेशिया में है, वहां से दूसरी जहाज लेकर जाता है जैतून चीन में। और जैतून जिसको आज आज की भाषा में, आज के देश में क्वांगजाऊ शहर कहते हैं, जैतून जाता है, वहां से वो फिर भारत आता है और वापस चला जाता है मोरक्को। यानी इतनी लंबी यात्रा चौदहवीं शताब्दी में, और ये सुनने में आपको लग रहा होगा कि आठ दस जगहें हैं, पर चौदहवीं शताब्दी जैसे समय में इतनी लंबी यात्रा करना बहुत मुश्किल था। इसको कई चुनौतियां भी आई, इस पर हमला हुआ, घायल हुआ, सारी चीजें देखने के लिए मिली। तो ये सारी यात्राएं करके वो 1333 में मध्य एशिया के रास्ते स्थल मार्ग से, जमीनी रास्ते से घोड़े से होते हुए सिंध पहुंचा। और ibn battuta ने दिल्ली के सुल्तान मोहम्मद बिन तुगलक के विषय में काफी कुछ सुन रखा था पहुंचने से पहले, तो सिंध से मुल्तान होते हुए दिल्ली पहुंच गया। और मोहम्मद बिन तुगलक की जो कला और साहित्य का उदार रूप था, उनको लगता था कि कला और साहित्य को वो बहुत संरक्षण देता है, इससे वो बहुत प्रभावित हुआ और उच्च के रास्ते दिल्ली प्रस्थान किया। लगभग 40-50 दिन का यात्रा वहां से था और मार्च चौदह तेरह सौ चौंतीस में वो दिल्ली पहुंच गया। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है, है ना। दिल्ली के सुल्तान मोहम्मद बिन तुगलक ने अपने दरबार में ibn battuta का स्वागत किया। एक तो उसकी इतनी लंबी यात्राएं, उसके बाद वो बहुत सारा इनाम भी लेकर आता था, बहुत सारे जिसको कह सकते हैं कि वो उपहार लेकर आता था। उसकी विद्वता से प्रभावित होकर उसे दिल्ली का काजी और न्यायाधीश नियुक्त कर दिया गया कि ठीक है, आप न्यायाधीश रहिए। 1342 में सुल्तान मोहम्मद बिन तुगलक ने ibn battuta को एक दूत के रूप में चीन के मंगोल शासक के पास जाने का आदेश दिया। तो पहले उसने क्या किया, मोहम्मद बिन तुगलक ने उसको काजी या न्यायाधीश बना दिया, लेकिन बीच में कुछ असमंजस या बीच में कुछ कंफ्यूजन हो गई, जिसके कारण उसने उसको जेल में कैद कर दिया। फिर वो कंफ्यूजन दूर हो गई और उसे निकाल कर बोला कि आप राजदूत बनकर चीन चले जाइए। वह जहाज से सुमात्रा पहुंचा, सुमात्रा से दूसरे जहाज से चीनी बंदरगाह नगर जायतून, जिसे अब क्वांगजू कहते हैं, वहां पहुंच गया। बीच में वो श्रीलंका, मालदीव भी थोड़ा घूम लिया। तेरह में अपने घर वापस लौटने का निर्णय ले लिया। तो ये एक मतलब भारत में वो 1333 में दिल्ली पहुंचता है और तेरह में फिर वहां से निर्णय करता है कि हमको चले जाना है। <clears throat> ibn battuta ने जो ये लंबी चौड़ी यात्रा की, इसलिए इसकी यात्रा को मार्को पोलो से भी हम क्या करते हैं, कंपैरिजन करते हैं। ये क्वेश्चन बार बार पूछा जाता है कि ibn battuta की यात्रा को किससे तुलना किया जाता है, तो मार्को पोलो से किया जाता है। और मार्को पोलो इसलिए कि वो भी वेनिस से चला, चीन और भारत की यात्रा करके वापस गया। मार, मार्को पोलो जिसने तेरहवीं शताब्दी के अंत में वेनिस से चलकर चीन और भारत की यात्रा की थी। ibn battuta अपनी यात्रा प्रारंभ करने के लगभग तीस वर्ष के बाद अपने घर वापस पहुंच गया। तो घूमते घामते फिर वो वापस चला गया और वहां जाकर उसके वृत्तांतों को छपवाया गया। अब बातचीत कर लेते हैं जरा सा कि उसने जो अपनी वृत्तांत को लिखा है उस ग्रंथ को रिहला कहते हैं, और रिहला में क्या प्रमुख बातें उसने बताई हैं। ibn battuta भारत में लगभग चौदह वर्ष तक रहा और इस दौरान उसने भारत के विभिन्न स्थलों की यात्राएं की, भारत विषयक अनेक सूचनाएं एकत्रित की और इसके आधार पर अपना वृत्तांत लिखा जिसे रिहला कहा जाता है। एक बात और ध्यान रखिएगा कि शहरों के बारे में भी बहुत पॉजिटिव बातें लिखी हैं। वो दिल्ली में दरबार में ज्यादा रहा तो ज्यादा चीजें उसे वहां की दिखाई दी। उसने अपने ग्रंथ रिहला में भारत के विषय में बृहद रूप से लिखा है। <clears throat> ibn battuta ने रिहला में उस सदी के भारत के शासक, सामाजिक धार्मिक मान्यता, रीति रिवाज का रोमांचक आंखों देखा हाल वर्णित किया है। एक जो ibn battuta के वर्णन में आपको दिखाई पड़ेगा, जो बर्नियर में कम दिखाई पड़ेगा, वो हर चीज को अनोखा और रोचक बनाकर प्रस्तुत करता है। वो क्रिटिसिज्म के मूड में ज्यादा नहीं रहता है, बल्कि रोचकता दिखाने में ज्यादा उसकी रुचि रहती है। उसने अपने ग्रंथ में न केवल भारत के भूगोल के बारे में पर्याप्त जानकारी उपलब्ध कराई, बल्कि लोगों के दैनिक जीवन और सामाजिक स्थिति के बारे में भी वर्णन किया। और जो पूरा उत्तर से दक्षिण घूम रहा है, जो पूरा इतनी यात्रा कर रहा है, वो भूगोल के बारे में नहीं बताएगा तो कौन बताएगा। तो भौगोलिक, सामाजिक, सांस्कृतिक सारी चीजों की जानकारी ibn battuta ने भी प्रस्तुत की है। <clears throat> उसने तत्कालीन प्रशासन और जनसामान्य की आर्थिक स्थिति के बारे में भी लिखा है। तो यहां पर भी आप कह सकते हैं कि उसने सामाजिक, ये बुलेट पॉइंट्स हो सकते हैं, सामाजिक, आर्थिक, राजनैतिक, ठीक है, सामाजिक, आर्थिक, राजनैतिक, भौगोलिक, धार्मिक, लगभग इन सभी विषयों पर अपना एक पक्ष दिया है, एक मत दिया है और समझाने का प्रयास किया है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, महत्वपूर्ण हो जाता है, ठीक है। <clears throat> प्रशासनिक तो आ ही जाएगा राजनीतिक में। उसके द्वारा जो विवरण दिया गया है उससे स्पष्ट होता है कि उस समय भारत आर्थिक दृष्टि से एक समृद्ध देश था। ये आपने देखा होगा जब हम अलबरूनी की चर्चा कर रहे थे तो भी कि उसने आर्थिक रूप से समृद्ध बताया है। ibn battuta वाले मामले में भी आपको आर्थिक रूप से समृद्धता दिखाई देगी। ये चीज आपको बर्नियर के द्वारा कम दिखाई पड़ती है। ibn battuta ने अपने ग्रंथ में दिल्ली के सुल्तान मोहम्मद बिन तुगलक के दरबार के नियम, रीति रिवाज और परंपराओं का भी सजीव चित्रण किया है, तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। फिर आता है ibn battuta और भारतीय शहर। तो भारतीय शहर की अगर हम चर्चा करें तो ibn battuta ने भारतीय शहरों को अवसर वाले जगह बताया है। उसने कहा है कि जिनके पास साधन है, जिनके पास स्किल या कौशल है, जिनके पास इच्छा है काम करने की, उनके पास पर्याप्त अवसर हैं। ये भारतीय शहरों के बारे में उसने बताया है। भारत के विभिन्न शहरों की उसने यात्राएं की और शहर में रहने वाले लोगों की स्थितियों का सूक्ष्म निरीक्षण किया। ibn battuta ने अपने ग्रंथ रिहला में तत्कालीन भारतीय शहर और शहरों में निवास करने वाले जीवन शैली के बारे में लिखा। यह भी बताया कि इन शहरों के अच्छे होने का रीजन यह भी है कि जो देहात है वहां से सरप्लस चीजें पैदा होती हैं और शहरों को उससे सहायता भी मिलती है। उसके विवरण से ज्ञात होता है कि इस समय भारत में अनेक घनी आबादी वाले शहर थे और उन शहर के लोगों के लिए व्यापक अवसर थे। ये इंपॉर्टेंट है, अंडरलाइन ध्यान रखेंगे। जिनके पास आवश्यक इच्छा, साधन और कौशल है। So those who have the will to work, those who have the resources and those who have the skill to work will get the equal and good opportunities, ऐसा रिहला में उसने बताया है। ibn battuta के वृत्तांत से ज्ञात होता है कि कई शहरों भीड़ भाड़ वाली सड़कें थीं, बाजार था, चमक दमक वाले बाजार और कई तरह की वस्तुएं प्राप्त होती थी। तो इससे आपको शिल्पकारी, व्यापारी वर्ग और <coughs> अलग अलग काम करने वाले लोग दिखाई पड़ेंगे क्योंकि तरह तरह की वस्तुएं हैं। ibn battuta के विवरण से ज्ञात होता है कि दिल्ली एक विशाल आबादी वाला शहर था और भारत का लगभग सबसे बड़ा शहर था, तो इसमें कोई दो राय नहीं है। ibn battuta के रिहला से ज्ञात होता है कि दौलताबाद, जो भी महाराष्ट्र में एक विशाल शहर था और आकार में दिल्ली से कम नहीं था, दौलताबाद को राजधानी बनाने का भी प्रयास किया गया, असफल प्रयास वो था, लेकिन वो भी एक महत्वपूर्ण शहर उस समय था दक्षिण में। यहाँ बड़े बड़े बाजार थे, ये दौलताबाद किला आप देख सकते हैं। यहाँ उल्लेखनीय है कि उस समय बाजार केवल आर्थिक विनिमय के स्थान ही नहीं थे, सामाजिक और आर्थिक गतिविधियों के भी केंद्र थे। वेरी इंपॉर्टेंट। उस बाजार में सांस्कृतिक तौर पर नाच गाना नृत्य करने के लिए अलग जगह दिया जाता था। उस बाजार में आप देखेंगे कि अलग अलग काम करने वाले लोग वहां पर अपने चीजों को लेकर बैठते थे, तो जो सामाजिक कार्य की का विभाजन था वो भी दिखाई पड़ता था। वहां से फिर ये भी दिखाई पड़ता था कौन कितना संपन्न है कौन नहीं। तो बाजार जो थे कई चीजों का आईना थे उस समय, और ये रिहला में दिखाने का प्रयास किया गया है। हर बाजार में मस्जिद और मंदिर दोनों थे, तो कहीं ना कहीं इस पॉइंट से, इस कोटेशन से वो धार्मिक सहिष्णुता या मेल जोल करके चलने वाला समाज, ऐसा भी दिखाने का प्रयास उसने किया है।
इन बाजारों में नर्तकों, संगीतकारों और गायकों के लिए प्रदर्शन के लिए एक स्थान निर्धारित होता था, थिएटर जैसी चीज। इससे पता चलता है कि तत्कालीन शहर में संपन्नता के किरण थे। जाहिर सी बात है कि अगर संपन्नता नहीं रहेगी तो नाच गाना संगीत देखने कौन जाएगा। इसका मतलब कि लोग संपन्न थे, लोगों के पास समय था और लोग उसमें रुचि रखते थे। शहरी जनजीवन सुख सुविधाओं और मनोरंजन से भरा हुआ था। उसने अपने वृत्तांत में स्पष्ट किया कि शहरों की समृद्धि गांवों के कारण थी। ये ध्यान रखिए, क्योंकि शहरों को अपनी संपत्ति का एक बड़ा हिस्सा गांव से अधिशेष के अधिग्रहण से प्राप्त होता था। तो गांव में जो एक्स्ट्रा प्रोडक्शन होता था, गांव में जो ज्यादा उत्पादन होता था, वहां से चीजें शहरों की तरफ आती थी और शहरों के समृद्ध होने का वो एक बहुत बड़ा कारण होता था। ibn battuta के अनुसार भारतीय कृषि उन्नत अवस्था में थी। मिट्टी के उपजाऊपन के कारण कृषि उत्पादन पर्याप्त होता था। यही बात अगर आप बर्नियर में जाएंगे तो कृषि की धो धो के बुराई की है उसने। बर्नियर ने कहा है भूस्वामित्व तो है नहीं, लोग कुछ करना चाहते नहीं है, प्रोडक्शन बढ़ाना नहीं चाहते हैं, राजा उनका शोषण कर रहे हैं। लेकिन <coughs> जो ibn battuta है उसने कहा है कि अच्छी अवस्था में यह था। किसान लोग वर्ष में दो दो फसलें उगा लेते हैं। उसके विवरण से यह भी ज्ञात होता है कि उस समय भारत में एशियाई देशों के साथ व्यापारिक संबंध थे। इन देशों में भारतीय कपड़ों प्रमुख सूती कपड़ा, महीन मलमल, रेशम, जरी, साटन और बड़ी भारी मात्रा में मांग आती थी और संपन्न लोग ही इन कपड़ों की डिमांड कर पाते थे। भारत में शिल्पकार और व्यापारियों को अच्छा आर्थिक लाभ मिलता था। ibn battuta के विवरण से भी ज्ञात होता है कि उस समय निर्मित की जाने वाली महीन मलमल की उच्च कोटि की कई किस्में थीं और केवल धनी लोग ही इनको पहन पाते थे। यानी व्यापारी वर्ग, शिल्पकारी वर्ग, अलग अलग चीज बनाने वाले, बर्तन बनाने वाले, लकड़ी का काम करने वाले अलग अलग लोग थे जो व्यापार करते थे बाजारों में। तो इससे ये मिलता है कि एक मध्यम वर्ग भी एग्जिस्ट करता था सोसाइटी में, जिस चीज को मानने को तैयार नहीं है कौन, कौन तैयार नहीं है? बर्नियर। जब आगे मैं बर्नियर की चर्चा करूंगा वो इसको नहीं मानता, वो लगता है कि नहीं ऐसा कुछ नहीं था। एक और चीज के बारे में ibn battuta ने बड़ा अच्छा चर्चा किया है, वो भारत की डाक प्रणाली। वो इस डाक प्रणाली यानी संचार व्यवस्था से बड़ा प्रभावित था। और ये संचार व्यवस्था दो तरीके से थी। एक इसमें अश्व वाला मामला था, इसमें घोड़े से किया जाता था, और एक पैदल वाला था। और इन दोनों तरीके से पत्र पत्रिकाएं या सामान या सूचनाएं प्रदान करने में इंपॉर्टेंट होता था। तो ibn battuta भारत की संचार व्यवस्था को देखकर चकित हुआ और उसके अनुसार राज्य व्यापारियों को प्रोत्साहित करने के लिए कई काम कर रहा था। उसको लगता था इस संचार व्यवस्था से व्यापारियों को लाभ है। उसने भी बताया कि हर जगह सराय, इसके अलावा विश्राम स्थल, ये सारी चीजें बनाई जाती थी कि सारी चीजें ठीक से रहें जिससे व्यापारी आने जाने में उनको सहायता मिले। भारतीय डाक प्रणाली की कार्यकुशलता को देखकर तो वह आश्चर्यचकित हुआ, क्योंकि भारतीय डाक प्रणाली से व्यापारी लोग न केवल लंबी दूरी तक सूचना भेजते थे बल्कि अल्प सूचना पर माल को आसानी से भेज सकते थे। भारतीय डाक व्यवस्था का वर्णन करते हुए ibn battuta ने लिखा कि भारत में दो प्रकार की डाक व्यवस्था है। जो अश्व या घोड़े वाली है उसे उलूक कहा जाता है। हर चार मील की दूरी पर घोड़े स्थापित रहते हैं और हर चार मील पर घोड़े बदलते रहते हैं, वो जाके सूचना आगे बढ़ाते रहते हैं। <clears throat> जो पैदल डाक व्यवस्था है उसमें क्या होता था, पड़ाव होते थे, कुछ देर बाद जाके रुकना होता था, वहां से दूसरा व्यक्ति पैदल लेके जाता था। उस पड़ाव को दावा कहते थे और एक मील का एक तिहाई होता था। एक मील का एक तिहाई हिस्सा वहां दावा रहता था। एक व्यक्ति दौड़ता हुआ एक छड़ी लेकर घंटी बजाते हुए जाता था, दूसरा व्यक्ति तैयार रहता था, उसको पार्सल करता था, वो उसको लेके आगे बढ़ता था। ये बड़ी रोचक तरीके से और बड़ी तेजी से ये काम चलता था।
जब संदेशवाहक शहर से यात्रा आरंभ करता है तो एक हाथ में पत्र, दूसरे में घंटी सहित छड़ लिए क्षमता अनुसार भागता है। जब मंडप में बैठे लोग लोग घंटी सुनते हैं तो तैयार हो जाते हैं। संदेशवाहक उनके पास पहुंचा है, उसमें से एक व्यक्ति वो पत्र लेता है, फिर छड़ी और घंटी हिलाते हुए आगे बढ़ जाता है, जब तक कि वो दूसरे दावे तक नहीं पहुंचता, दौड़ता रहता है। पत्र अपने गंतव्य स्थान तक पहुंचने की यही प्रक्रिया चलती रहती है। ये बताया गया कि ये वाली जो व्यवस्था थी वो घोड़ों से भी तेज चलती थी और अक्सर जो है खुरासान के फल के परिवहन के लिए होता था, भारत में बहुत पसंद किया जाता था ये सारी चीज़ें। तो सामानों का, पत्रों का आवागमन इन चीज़ों से हुआ करता था। इससे भी पता चलता था कि व्यापारिक गतिविधियां इस अनूठी डाक प्रणाली से बड़ी अच्छी चलती थी, क्योंकि अगर अगर चीज़ें तेज़ी से जाएंगी, सूचनाएं तेज़ी से जाएंगी तो व्यापारियों को लाभ होगा और गुप्तचरी भी इससे बड़ी आसानी से हो जाती थी। इसके माध्यम से व्यापारी लोग कम समय में लंबी दूरी तक सूचना और उधारी आसानी से भेज सकते थे। यह डाक प्रणाली इतनी कुशल थी कि गुप्तचरों की सूचनाएं भी सिंध से दिल्ली तक पाँच दिन में पहुंच जाती थी, जबकि सिंध से दिल्ली की यात्रा पचास दिन की होती थी। सो ये इतना ज़्यादा एक तरह से कह सकते हैं कि वेल इस्टेब्लिश थी, इतना ज़्यादा अच्छे से काम करने वाली व्यवस्था थी कि ये संचार माध्यम को बताती है कि उस समय का संचार माध्यम उन्नत था और इस चीज़ से ibn battuta भी बहुत प्रभावित था जो उसने Rihla में चर्चा किया हुआ है। फिर इसने दास प्रथा के बारे में विवरण दिया है और दास प्रथा के बारे में विवरण वो कुछ ऐसी घटनाओं का जिक्र करता है जिससे स्पष्ट होता है कि उस समय दास प्रथा चल रही थी। जैसे वो खुद भी राजा के लिए खरीदता है और जगह कई जगह ऐसा दास को खरीदते हुए दिखाई देता है। तो मध्यकाल में भारत में आने वाले विदेशी यात्रियों के वृत्तांत से ज्ञात होता है कि मध्यकाल भारत में दास प्रथा व्यापक थी। इस काल में बाजारों में दास किसी भी अन्य वस्तु की बात खुले में खरीदे और बेचे जाते थे और जब वो भारत आया तो उसने दास प्रथा को अपने आंखों से देखा। ibn battuta अपने यात्रा वृत्तांत में Rihla में भारत में प्रचलित दास प्रथा के बारे में विस्तार से बताता हुआ दिखाई पड़ रहा है और उससे ज्ञात होता है कि सिंध पहुंचने पर दिल्ली सुल्तान मोहम्मद बिन तुगलक के लिए उसने दास खरीदे, ले जाके गिफ्ट भी किया। उसने लिखा कि मोहम्मद बिन तुगलक ने नसरुद्दीन नामक धर्मोपदेशक के प्रवचन से खुश होकर उसको 200 दास दिए, यानी खुश होकर गिफ्ट देने का काम भी दास दासी का एक्सचेंज होता था। उससे भी पता चलता है कि दासों के उनकी योग्यता के अनुसार काम दिया जाता था और घरेलू काम ज्यादा दिया जाता था दासों को। यह बहुत इंपॉर्टेंट है। अलग अलग सुल्तान कुछ दास अपनी योग्यता के बल पर ऊंचे पदों पर भी पहुंच जाते थे और सुल्तान की सेवा में दासियों को भी नियुक्त किया जाता था जो संगीत और गायन के लिए भी काम आती थी और वो वहां पर रहती थी। यह भी ज्ञात होता है कि सुल्तान अपने अमीरों की गतिविधियों पर नजर रखने के लिए भी दास दासियों की नियुक्ति कर रहा था। तो यानी दास दासियों से उनको सेवा में भेज देगा और वो उनके सारी सूचनाएं पहुंचाती रहेंगी, ऐसा भी दिखाई पड़ा है। दासों को कई प्रकार के घरेलू श्रम के कार्यों के लिए इस्तेमाल किया जाता था। पालकी ढोने के लिए दास, जैसे उठा के डोली चलने के लिए दास होते थे, घरेलू श्रम के लिए दासी होती थी। समाज में कई परिवार जो दासियों को रखने में समर्थ होते थे उनके पास घरेलू कार्य के लिए कम से कम एक या दो दासी होती थी। तो इससे पता चलता है कि ibn battuta एक अच्छा पर्यवेक्षक था जो हर चीजों का अच्छा सुपरविजन करके हर चीजों को देखकर और बता सकता था।
उसने तत्कालीन जनजीवन के साथ साथ सामान्य से लगने वाले विषय का भी अपने वृत्तांत में विस्तरण किया है। उसके इस वृत्तांत से चौदहवीं शताब्दी के भारत की राजनीतिक, सामाजिक, आर्थिक स्थिति के बारे में महत्वपूर्ण जानकारी प्राप्त होती है। तो ये डिटेल चर्चा हमने की कि ibn battuta ने क्या क्या चीजें अपने Rihla में बताई हैं। ibn battuta जो मोरक्को से आता है, ibn battuta जो मोहम्मद बिन तुगलक के दरबार में आया, जिसने लंबी यात्रा की, उसने सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक हर चीज़ पर बताया। उसने यहाँ की एक तरह से कह सकते हैं कि जो व्यवस्था थी, संचार व्यवस्था, इसके अलावा यहाँ की जो दास प्रथा थी, इस पर खुलकर बातचीत की है, बताया है, और इससे हमें उस समय के इतिहास के बारे में जानकारी प्राप्त होती है। तो आई होप कि ये पॉइंट्स आपको समझ में आ गए होंगे। अगर इसमें कोई डाउट है तो कमेंट बॉक्स में बताइएगा। अगर आपको ये पॉइंट समझ में आ गए होंगे तो भी कमेंट बॉक्स में जरूर बता दीजिएगा। एक और बेहद खास जानकारी ये है कि मैग्नेट ब्रेन्स की अपनी वेबसाइट है magnet brains dot com. इस वेबसाइट पर आप आते हैं और कोई भी अगर क्लास सेलेक्ट करते हैं, K to twelve English, Hindi, UP board, Bihar board, तो अगर आपने CBSE seven to twelve Hindi select किया तो आप 12th क्लास में गणित, इतिहास, राजनीति विज्ञान, भूगोल और शास्त्र जैसे विषयों की पढ़ाई कर सकते हैं। जो क्लास आप सेलेक्ट करेंगे उस क्लास के वो वो विषय आप पढ़ सकते हैं, जहां पर आपको पूरे सिलेबस का ओवरव्यू दिया जाएगा, जहां पर आपको कंप्लीट चैप्टर रिवीजन, छोटे छोटे topic wise videos, MCQs, NCERT solution, sample papers, सारी चीजें आपको बिल्कुल निःशुल्क रूप से एक जगह पर प्रोवाइड कराई जाएंगी। क्लिक करते ही इस तरह आपका चैप्टर खुल जाएगा और आप बहुत ईजिली अपने वीडियोस को देख सकते हैं। और चाहे आप हमारे ऐप से पढ़ाई करें, वेबसाइट से करें या यूट्यूब से करें, ये सारी की सारी शिक्षा आपको बिल्कुल निःशुल्क Magnet Brains Hindi पर दी जाएगी। तो ये इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन ध्यान रखिएगा। केवल आपको लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना है ताकि हम आपके लिए और वीडियोस लेकर आते रहें और आपकी पढ़ाई को और आसान बनाते रहें। तो मिलते हैं स्टूडेंट्स अगली वीडियो में, तब तक अपना बहुत ध्यान रखिए। Take care, bye bye.